Hello my YouTube family, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। गाइस मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो जहाँ पे मैंने पिछला ब्लॉग एंड किया था वहीं से अपना नेक्स्ट ब्लॉग कंटिन्यू कर रही हूँ। तो मैं अपने ससुराल के काफ़ी नज़दीक पहुँच गई हूँ और मेरे मायके और ससुराल के बीच में ज़्यादा डिफरेंस वैसे भी नहीं है, बस निकले और पहुँच गए वही वाले हाल हैं। तो बस हम निकले थे और मैंने ब्लॉग को वहीं पे एंड किया था और अब हम पहुँच रहे हैं और यहाँ पे ब्लॉग को मैंने अगेन कंटिन्यू कर दिया है वहीं से। तो ये देख सकते हैं हम पहुँच गए ससुराल और दीदी आई हुई हैं। दीदी भी कल ही आई, क्योंकि आई तो पाँच छः दिन पहले थी बट अपने ससुराल में थी, तो कल शाम को ही आई वो, राखी बांधी और रात में फिर रुकी थी और आज हम लोगों की वापसी है। और यहाँ देखिए मम्मी हैं, दीदी हैं, अक्षत आद्या हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं। और नानी के घर से वैसे ही तैयार नहीं हुए थे लोग, जो कपड़े पहने थे वही पहन करके यहाँ चले आए हैं, बिल्कुल रेडी नहीं हुई। ये हुआ कि घर ही तो जाना है। और उसके बाद देखिए दीदी ने हमें राखी बांध रही हैं यहाँ पे, क्योंकि कल तो अपने भैया को बाँध दी हैं और मैं बची हुई थी। तो अब आजकल भाभियों को भी राखी बांधने का चलन हो गया है और अच्छा बहुत लगता है। तो बस यहाँ पे दीदी हमको राखी बाँध रही हैं और जो भाभी वाली राखी होती है वो नीचे ना एकदम लटकती हुई रहती है ना, वो बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मम्मी ने बनाए थे घर पे ही एकदम सॉफ्ट वाले रसगुल्ले और अनबिलीवेबल, सच में बहुत टेस्टी बने थे। कोई डिफरेंस नहीं था कि मार्केट के हैं कि घर के हैं। और मैं तो पहले खा के जान ही नहीं पाई हूँ। तो रसगुल्ला खाया और उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो वगैरह खिंचवा रहे थे, तो फ़ोटो वगैरह हो जाए। और सब लोग बस तैयारी ही कर रहे थे क्योंकि दीदी को भी निकलना है आज ही, तो उनकी भी जाने की सारी तैयारियाँ हो रही थी, खाना पीना सब कुछ बन रहा था। और रास्ते के लिए भी, क्योंकि उनका सफ़र काफ़ी लंबा होने वाला है, तीन चार स्टेट्स, चार पांच स्टेट क्रॉस करके तब फिर वो वापस पहुँचेंगी, तो इसलिए उनका सफ़र काफ़ी लंबा होने वाला था। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप फ़ोटोज़ वगैरह कुछ क्लिक क्लिक हुई हैं और भैया फ़ोटो यहाँ पे क्लिक कर रहे थे। तो ये हो रहा था कि अच्छी अच्छी क्लिक करिएगा, दीदी बोल रही थी कि बढ़िया बढ़िया फ़ोटो क्लिक करिएगा। और हम मम्मी खड़ी थी तो हमने उनको भी बुला लिया कि आइए आपके साथ भी एक फ़ोटो हो जाए। और सासू माँ आज थोड़ा सा दुखी हैं और दुखी क्यों ना हूँ, मैं भी आई और आज ही के आज मेरे को वापस जाना है दो ढाई घंटे के अंदर। मैं भी ज़्यादा टाइम रुक नहीं पाऊँगी, बस दो ढाई घंटे बस हम रुकेंगे। और दीदी को तो जाना ही है, तो बस दोनों लोग को साथ में ही जाना है। और जब बच्चे सारे घर से जाने लगते हैं तो ऐसे भी माँ लोगों की हालत ना, मतलब क्या बोलूँ, बहुत इमोशनल टाइम हो जाता है। और यहाँ पे दीदी ने आद्या को भी राखी बांधी, तो आद्या कितना खुश है बुआ से राखी बंधवा करके। और अभी अपने बाबा जी को भी आद्या जा कर के राखी बांधेंगी, क्योंकि सबको तो बांध दिया है, भैया को बांध दी है और बाबा को नहीं बांधी थी। और अक्षत ने अपनी टी शर्ट पहन ली है जो दीदी इसके लिए लेकर के आई थी, और इसने दीदी से स्पेशल बर्थडे के टाइम में डिमांड करी थी कि मुझे विराट कोहली की टी शर्ट चाहिए, तो वो लेकर के आई थी और इसने अपनी जो पहनी हुई टी शर्ट थी वो चेंज कर ली है और विराट कोहली की टी शर्ट पहन ली है। तो यहाँ पे अक्षत को भी दीदी ने राखी बांधी और आद्या को भी बांधी और यहाँ पे अक्षत के साथ फ़ोटो क्लिक करवा रही हूँ और अक्षत के साथ उनका कुछ ज़्यादा ही लाड है क्योंकि शादी के पहले ही अक्षत मतलब उनकी शादी के पहले ही हो गया था तो उन्होंने खूब खिलाया है और जिसको आप खूब खिलाए रहो ना गोद में उससे ज़्यादा ही अटैचमेंट होता है। आद्या को भी प्यार करती हैं बट हाँ आद्या उनके साथ ज़्यादा रह नहीं पाई है और जब उनकी शादी के बाद पैदा हुई और फिर शादी के बाद लड़कियाँ क्या कहाँ ज़्यादा मायके में रह पाती हैं तो आद्या को उन्होंने बहुत कम खिलाया है बट अक्षत को उन्होंने खूब प्यार दिया है अपना तो जिसलिए अक्षत उनके ज़्यादा लाडले हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं आद्या बाबा को भी राखी बाँध रहे हो, कितना इमोशनल हो करके मतलब कि पूरी गांठें ना एकदम करेक्ट लगानी है इनको। और अक्षत ने उठा लिया अपना बैट, इनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। विराट कोहली की टी शर्ट पहनने के बाद ना इसको और यहाँ पे देखिए दीदी इनको कुछ समझा रही हैं क्योंकि अक्षत शैतानियाँ बहुत ज़्यादा करते हैं और बच्चे जब ग्रोइंग पीरियड में होते हैं ना, जब धीरे धीरे बड़े होना शुरू होते हैं ना तो उनकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो अलग अलग होती हैं। और उस टाइम पर, उस टाइम में क्या होता है ना, पेरेंट्स परेशान होना शुरू हो जाते हैं। तो बस मैं थोड़ी सी अपनी <laughs> परेशानी उनके साथ शेयर कर रही थी कि ये बहुत परेशान करता है। तो दीदी अक्षत को समझा रही थी, घर का व्यू आपको दिखा देते हैं। इस टाइम पे चारों तरफ है ग्रीनरी और ये जो अमरूद का पेड़ लगा है इस टाइम पे अमरूद के काफ़ी फल लगे हुए हैं इसमें। और अभी मैं इसमें से अमरूद तोड़ करके ले भी जाऊँगी। और वैसे फ़िलहाल अभी मैं मेहंदी तोड़ने जा रही हूँ क्योंकि यहाँ की जो पत्ती वाली मेहंदी होती है ना बालों के लिए, मेहंदी मैंने और हस्बैंड जी ने तोड़ी तो थोड़े बड़े बड़े तोड़ लिए थे। तो यहाँ पे हम उनके छोटे छोटे ना पत्तियाँ निकाल ले रहे हैं और डंठल ना फेंक दे रहे हैं क्योंकि डंठल सही थी, मैंने तोड़ लिया था क्योंकि पे, पेड़ पे इस टाइम पे मेहंदी काफ़ी सारी लगी हुई है और काफ़ी डंठल भी लगे हुए थे तो इस वजह से डंठल डंठल निकाल करके और पत्तियाँ मैं निकाल ले रही हूँ। तो यहाँ पे दोनों लोग लगे हुए हैं काम।
सो फ्रेंड्स अभी हो रहा है टाइम साढ़े ग्यारह और मैं सुबह यहाँ आठ बजे आ गई थी और उसके बाद अभी हम लोग खाना पीना खा लिए, सारा कुछ खाना वगैरह हो गया क्योंकि रुकना नहीं है। इधर का डोर ओपन करती हूँ, थोड़ी सी हवा आएगी, फिर आप लोगों से बातें करती हूँ। तो मायके से आज सुबह ही विदाई हो गई। कल हम लोग ननिहाल से रात में आए वही हाँ कितना टाइम हो रहा था, साढ़े दस ग्यारह बजे रात को हम लोग आए वहाँ से। और आने के बाद ना फिर कुछ भी हिम्मत नहीं कर रही थी ब्लॉगिंग करने की, तो ब्लॉग मैंने कुछ शूट नहीं किया और सीधा फिर आकर के मम्मी सामान वगैरह दिखाने लगी, साड़ी वगैरह, तो वो सब देखा और बस लेट गई, सो गई, पता नहीं चला क्योंकि एक एक बज गए थे हम लोग को सोते सोते ही। और उसके बाद फिर मॉर्निंग में जल्दी ही उठना हो गया सबका, तो फिर उठने के बाद फिर यहाँ आने की तैयारी होने लगी क्योंकि sasuraal me भी रोली दीदी आई हुई थी और भैया भी आए थे, सब लोग थे, तो मेरा भी मन कर रहा था कि मतलब सबसे जाऊँ मिल लूँ क्योंकि दीदी बहुत दूर रहती है ना, तो इसलिए जो है लग रहा था कि मुलाकात हो जाए, वरना फिर चार पाँच महीने तो फुर्सत ही हो जाएँगी, फिर जल्दी कहाँ आना जाना हो पा रहा है कहीं भी। तो बस इसीलिए मैं भी आ गई सुबह और फिर यहाँ पे मम्मी खाना पीना काफ़ी कुछ बना चुकी थी, थोड़ा बहुत मैंने कर लिया, जैसे कि इडली बना ली और रोटी वगैरह मैंने सेक लिया था। तो रास्ते का टिफ़िन भी हो गया है और अभी धूप बताऊँ सच में बहुत तेज़ निकल आई है। और घर आके ना मन मन कर रहा है बस यहाँ आने के बाद ना लग रहा है लेट करके सो जाऊँ, लेकिन फिर अगेन हमारा सफ़र शुरू होने वाला है और वापस हमको फिर जाना है। तो इसलिए ना अभी सोने का कोई मतलब ही नहीं है। तो
हाँ तो पसंद है। पापा मम्मी को इनको भूल गए आ रहे हैं
हाँ। तो चलिए फिर अब हम लोग जो है यहाँ से निकलते हैं, मिलते हैं थोड़ी देर के बाद, है ना। तो देखिए डिज़ाइन भी बहुत अच्छी है और रेड कलर के स्टोन इसमें लगे हुए हैं।
चलिए अब जाने का टाइम आ गया है और मेरी सबसे बड़ी वाली बुआ सास आई हुई हैं तो उनसे भी विदा विदाई लेते हैं, पैर छू लेते हैं बुआ जी के और उसके बाद मैं यहाँ पे भैया के भी पैर छू रही हूँ क्योंकि सबसे फाइनली अब विदा विदाई लेकर के हम लोग घर से निकल रहे हैं और रोली दीदी से भी गले मिल लेते हैं और आज सच में ज़्यादा हम लोग बैठ नहीं पाए, मिल नहीं पाए, बातें भी नहीं कर पाए और जाने का टाइम आ गया। तो देख सकते हैं अभी कार में सब सामान वगैरह रखा जा रहा है, दीदी अपना सब कार में जो भी जैसे सामान है वो सेट करवा के रखवा ले रही हैं क्योंकि अभी सफ़र उनका काफ़ी लंबा है, डेढ़ दिन उनको लग जाने हैं और इस बार वो कार से ही जा रही हैं तो इसलिए काफ़ी टाइम लग भी लगने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मम्मी लोग काफ़ी इमोशनल है, बुआ जी भी इमोशनल है, सब लोग इमोशनल हो भी क्यों ना, बेटी की विदाई होती ही ऐसी है, हर पेरेंट्स के लिए बहुत कठिन होती है, भले वो शादी के कितने साल क्यों ना बीत जाएँ, सब कुछ अच्छा रहता है, फिर भी ना एक इमोशनल अटैचमेंट होता है और लड़की को भी लगता है। तो यहाँ पे सबसे ले ली है विदा विदाई और सबसे गले मिल लिया है और चलिए फिर चलते हैं, हम भी पैर छू लेते हैं मम्मी के और।
घर से निकल लिए हैं, रास्ते का व्यू है, देख सकते हैं कि हरे भरे खेत और यूकलिप्टिस के बड़े बड़े पेड़ दिख रहे थे और खेतों में भरा हुआ था पानी क्योंकि रात में हुई है बारिश और देख आ, मतलब बहुत अच्छा व्यू लग रहा था, हवा ठंडी ठंडी चल रही थी और विंडो से हम लोग हवा, क्योंकि कार में हमने एसी बंद कर दिया था और इस टाइम पे ठंडी ठंडी हवा लग रही थी इसलिए हमने विंडो ओपन कर ली थी। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बच्चे दोनों रो रहे थे, अक्षत और आद्या। आद्या ज़्यादा रो रही थी तो उसको शांत करवाया दीदी ने और सबकी आँखों में आँसू थे तो चेहरे कैसे लग रहे हैं, मेरा भी देखिए चेहरा सूखा सूखा सा। फिर थोड़ा सा माहौल को मैंने हंसमुख बनाया और थोड़ा सा हम लोग दीदी लोग हम लोग मुस्कुराना शुरू हो गए कि चलो ठीक है बच्चे भी थोड़ा सा खुश हो जाएँगे, ज़्यादा बेटर रहेगा। और उसके बाद सीधा lucknow पहुँच करके हम आ गए हैं गुड़िया दीदी के घर। तो दीदी से अभी राखी नहीं बंधवाई थी और दीदी नहीं आ पाई थी हमारे साथ क्योंकि दीदी के यहाँ पे कोई पूजा होती है जो कि बहुत ही ख़ास होती है, तो वो पूजा वो नहीं छोड़ सकती। तो सुबह मॉर्निंग में उनके यहाँ वो पूजा थी तो इसलिए वो रक्षाबंधन में नहीं आ पाई हैं, वरना पहले हम लोगों ने सोचा था कि दीदी को साथ में ही लेके गांव चलेंगे, वो भी रह लेंगी एक दो दिन। और देख सकते हैं यहाँ पे दीदी राखी बांधने जा रही हैं अपने भाई को। और होता नहीं है कि हम लोगों ने बोला कि आज वापस पहुँचते ही दीदी के घर जाएंगे, वरना फिर क्या होता है ना कि फिर त्यौहार ना काफ़ी जब कई दिन बीत जाते हैं ना तो फिर त्यौहार का वो मज़ा नहीं रह जाता, एक दो दिन तक तो त्यौहार समझ में आता है। तो रक्षाबंधन का त्यौहार वैसे तो बहुत कई दिनों से पहले से शुरू हो जाता है और कई दिनों बाद तक चलता रहता है, जो जैसे मिलता जाता है वैसे ही राखी बंधती जाती है। लेकिन अब दीदी बुला रही थी कि तुम भी आ जाओ, तुम्हारे भी बांध देते हैं। तो दीदी बहुत प्यारी सी राखी मेरे लिए लेके आई थी जो कि एकदम लटकन वाली थी, पिंक कलर की, बड़ी अच्छी लग रही थी। तो यहाँ पे दीदी ने हमें खिलाई मिठाई और चलिए अब हम दीदी को भी खिला देते हैं। और बच्चे यहाँ पे खुश थे, शानवी और अक्षत आद्या तीनों एक साथ खेलने में मस्ती करने में लगे हुए।
तो गाइस हम लोग आए हुए हैं दीदी के यहाँ और आज है रक्षाबंधन, मतलब रक्षाबंधन कल था और आज हम लोग मना रहे हैं क्योंकि इतना लंबा जब परिवार होता है इधर से उधर भागना होता है ना, तो एक से दूसरा दिन हो ही जाना है। तो हम लोग वहाँ गए, फिर वहाँ से बांदा भी गए, बांदा से फिर वापस आए <laughs> तो पूरा प्रतापगढ़ बांदा और सब जगह होते हुए आते फिर वापस अपने घर आ गए lucknow और अब आए हैं दीदी के घर। तो यहाँ पे शाम का टाइम हो रहा है, दीदी ने सब खाना वगैरह बना लिया। आज एकदम मैं गई, आज खाना बनाने की हिम्मत नहीं है आज दीदी जो है लेकिन फिर आ, आ गई यहाँ पे तो अब लग रहा है कि अब फ्री है। <laughs> ये कह रहे हैं कि यार अब
में आ गए थे और दीदी के साथ हमारी बातें भी होती जा रही थी, दीदी का काम भी होता जा रहा था। तो हमने कहा लाइए दीदी हम रोटी सेक लेते हैं और आप थाली लगा दीजिए। तो दीदी बोली नहीं थाली तुम लगाओ क्योंकि तुमको पता है ना कि अंदाजे में कैसे क्या बच्चे खाएंगे, तो थाली तुम लगा लो।
और हम रोटियाँ सेक लेते तो मैंने कहा चलो ये भी ठीक है। तो ऐसे ही हम लोग नंद भाभी दोनों आपस में बात भी करते जा रहे हैं किचन में और काम भी होता जा रहा है। और दीदी ने वैसे सारा कुछ कर लिया था और सच में दीदी के हाथ का आज खाना खा के ना मज़ा ही आ गया, बहुत ही टेस्टी खाना बनाया था दीदी ने। तो अभी आपको मैं दिखाती हूँ कि क्या क्या दीदी ने बनाया था और जो भी बनाया था ना वो इनकी बहुत मतलब इनको बहुत ज़्यादा पसंद है तो इसलिए इनको तो बहुत ही अच्छा लगा। तो मेरे, मुझे भी बहुत पसंद है। तो यहाँ पे दीदी ने बनाई हुई है कढ़ी तो देख सकते हैं अभी कढ़ी बन गई है और इसमें अभी दीदी तड़का लगाएँगी। तो तड़का लाल मिर्च का और करी पत्ता लीव्स का और सरसों के दाने का या जीरे के दान मतलब जीरे का लग जाता है। तो यहाँ पे दीदी बोल रही थी और लोहे की कढ़ाई में जो कढ़ी होती है ना, उसका टेस्ट अलग ही होता है। तो वही अब दीदी बोल रही थी कि तड़का लगा दें और फटाफट गर्मा गर्म रोटियाँ सेक देते हैं तो तुम लोग फटाक से खाना। के बाद हमको कहीं और भी जाना है तो बता दें आपको कहाँ जाना है। अभी हमें मौसी के घर भी जाना है क्योंकि हमने मनु को अभी तक राखी नहीं बांधी है और इस बार मेरी मौसी भी नहीं आ पाई थी बांदा में तो मनु को राखी नहीं बंध पाई थी तो मनु को भी राखी बांधने हम जाएँगे और यहाँ पे लग गया दीदी की कढ़ी में तड़का और देखिए भाई कितना अच्छा लग रहा है, एकदम बढ़िया सा तड़का लगा, लगाया है दीदी ने। और दीदी ने साथ में बनाई है कुंदरू की सूखी सब्ज़ी जो कि बड़ा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी थी और यहाँ पे वो रोटियाँ बनाने जा रही हैं। तो रोटी बना लेती हैं और थाली लग गई है तो चा कढ़ी है, कुंदरू की सब्ज़ी है, चावल है और रोटी है। हस्बैंड जी खाना खा रहे थे और इसके बाद चलिए अब अक्षत भी बैठ गए हैं खाना खाने और मैं भी खा लेती हूँ और बच्चों को भी खिला देती हूँ। आद्या को तो पकड़ के खिलाना पड़ेगा, वो तो सानवी के साथ खेलने में इतना मस्त है कि उसको समझ में ही नहीं आएगा कि वो उसको खाना भी खाना है। और किचन में दीदी अपना लगी हुई है, हम बोल रहे हैं दीदी अब ज़्यादा मत परेशान होइए, आइए थोड़ी देर आप भी बैठ जाइए। और यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग दीदी के रूम में आ गए थे। यहाँ पे सानवी और आद्या दोनों खेल खेल में लगी हुई थी और यहाँ पे जो दीदी हम आ गए हैं मौसी के यहाँ और यहाँ आने के बाद हमको पता चला कि मनु अभी तक आए ही नहीं है कोचिंग से और मनु कोचिंग से आ जाता था अब तक, लेकिन आज थोड़ा लेट हो रहा है और हमको भी निकलना था, इसलिए राखी तो हम बाँध नहीं पाए उसको, राखी दे करके मौसी को चले आए हैं। वीडियो का एंड करेंगे, पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.